कैट्स एक ऐसा एनिमल है जिसने अपने क्यूटनेस से सभी को धिवाना बनाया है भले ही ये डॉक्स की तरह वफदार नहीं होते हैं पर फिर भी इसे लोग काफी पसंद करते हैं वीडियो का डाइडल पढ़कर आप ये समझी गए होंगे कि आज का टॉपिक बिल्यो के उपर है आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि बिल्यो का बॉड़ी इतना कलरफुल क्यूं होता है बिल्यो के शरीर का रंग इतना ज़्यादा कलरफुल होने का एक रिजन उनके शरीर का टेंपरेचर होता है जितना ज़्यादा टेंपरेचर उतना ज़्यादा गहरा रंग मतलब समझिए जब बिल्य अपने मां के पेट में होती है तब उसके body के color सिर्फ white होता है और पैदा होने के बाद उनके body के temperature के हिसाब से उनके शरी का color बदलते रहता है मतलब बिल्यों के फर का रंग उनके त्वजा के temperature पर निर्वर करता है अगर मान लीजिए कि उनके पूठ के हिस्से में जधा गर्मी होगी तब वो हिस्सा काफी जधा dark color का हो जाएगा और आपने कई सारे ऐसे बिल्यों को देखा होगा जिनका कान, face और पूछ का हिस्सा काफी जधा dark color का होता है क्यूंकि ये हिस्से होते हैं जो काफी जादा हीट पैदा करता है तुसरा रिजन उनके आसपास के वातावरन और खान पान पर भी निर्भर करता है जैसा वातावरन होगा और जैसा उनका खान पान होगा वैसा उनका कलर बदलते जाएगा जिस तरह फ्लिमिंगो का रंग उनके खान पान के वज़े से बदलता है आज के लिए बस इतना है अब मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए थाइंक यू फॉर वाचिंग एंड सेव नेचर सेव वाइड लाइफ